सभी भारत वासियों का मेरा नमस्कार, जै हिंद, जै भारत, वंदे मात्रम और शुभ नवरात्रे आज इस विडियो को खास बनाने का मेरा सिर्फ एक ही मकसद है आप हम सभी इस नवरात्रों में, इस लॉकडाउन में कंजिकों को नहीं पूच पाए हैं आज नवमी है, हमारे नवरात्रे ऐसे ही निकल गए, बिना कंजिकों को पूजे हुए बहुत सारे घरों में रिवाज है कि कंजिकों को कुछ ना कुछ गिफ्ट, आइटम, कुछ धन राशी अपने-पने सामर्ते के अनुसार दी जाती है इस बार क्योंकि लॉक्डाउन में ये स्थिती पॉसिबल ली नीती जैसा आप सभी लोग जानते ही हैं क्योंकि लॉक्डाउन है, कहीं पर कुछ नहीं मिल पा रहा है, कोई भी बद कंज के नहीं भार मिल सकती हैं क्योंकि इस तरह के हालात हो चुके हैं तो क्यों ना इन हालातों से निपटने क्लेहम अपने माननिय प्रधान मंत्री जिनके द्वारा इतना बड़ा जो योगदान दिया जा रहा है एक छोटा से योगदान हम अपनी तरफ से दे हम सभी लोग एक कन्या को 11 रुपे मातर देते हैं और घर में अगर 11 कन्याओं को भी बिठाते हैं तो 11 रुपे के हिसाब से 121 रुपे एक घर से निकल सकते हैं बहुत छोटा से अमाउंट है बहुत ज्यादा बड़ा अमाउंट नहीं है तो अगर एक घर भी 121 रुपे भी पेटियम या हमारे प्रधान मंत्री राश कोड कोश फंड में जो उनके अकाउंट दीटेल और पेटियम शेर हो रहे हैं उसमें एक घर भी अगर 121 रुपे दान देता है तो सोचे हमारी 130 प्लस के करोड हमारी जन संक्या है एक करोड घर भी अगर ये इनिशेटिव ले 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 या इस तरीके से दान करने की कोशिश करें तो 121 इंटू 1 करोड मतलब आप वीडियो के मादियम से लोगों को थोड़ा सा इसका समझाते हैं कि सिर्फ छोटी सी कैलकुलेशन आपके जरूरी नहीं है कि आप 11 कंजक के साब से आपकी जो समर्थ है आपका जो समर्थ है दिन राशी में आप जो लगता है आपको कि मैं इस तरीके से सहयो कर सकता हूं या विपत्ति काल में आपका इससे बड़ा सउयो कुछ नहीं हो सकता अपने घर रहिए खुश रहिए सुरक्षित रहिए अपने सभी लोगों के साथ लोकडाउन का पूरा पूरा पालन करिए और अपने स्वास्त की कामना करते हुए सब के स्वास्त की कामना करते है तो इस infringement में आपको एक बहुत बड़ा योगदान हो सकता है इसी वीडियो के मात्यम से सभी को नमस्कार कहना चाहूंगे जै हिं जै भारत बंदे मात्रम